नमो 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 जिनानन चमतकार दिखाए नमो जिनान चंडालियम कटुना नीव विज्ञ कयाई भी कडमकडेती भासिज्या अकडमदो कडेतिय जो आवेश्वस अभी जूठा बोलना और छुपाने की बात आ रही है जब भी हम कोई भी close relationship में होते हैं पती-पत्नी के relationship होते हैं शिक्षक और student का relationship होता है माबाप और बच्चों का relationship होता है अक्सर close relationship में ये गलतिया अवश्य होती है जूट बोलना और छुपाना तो यहां भगवान बहुत बड़ी चेतावनी देते हैं कि ये जूट बोलना थोड़े टाइम के लिए तो आपको लगेगा कि मुक्ति मिल गई लेकिन मुक्ति नहीं मिले आप कहीं न कहीं खुद फसोगे मरोगे और ऐसी हवस्था में पहुँचोगे जहां कोई आपको बचा नहीं सकता भगवान भी नहीं बचा सकता जो सदगुरू के पास जूट बोलता है और चुपाता है पर एक्जामपल डॉक्टर के पास आप गए कोई रोक के लिए और आपने अमुक बात उससे चुपाई और जूट बोले उसने पूछने पर तो क्या आपका कल्यान होगा नहीं न इसी प्रकार भगवान ने बताया कि ये जो रिलेशन्शिप है आप उनके पास उपाई लेने गया है और आप अपनी बात चुपा रहे हो अपनी बात जूट बोल रहे हो तो क्या मिलेगा आपको आपका ही जबर्जस्ट अहीत होगा बर्द बड़ा अहीत होगा तो ऐसी गलती कभी मत करना कोई भी रिलेशन्शिप उनके जो होती है पती पत्नी की माबाप और बच्चेों की गुरू और शिश्य की कोई भी क्लोस रिलेशन्शिप बोस और कलिक की और बहुत सोर यह सबॉडिनेट की यह ऐसी जो भी close relationship होती है वहाँ पर जो नीचे वाला होता है suppose हम संतान है माबाब और संतान के वाले में हम संतान है तो हमें यह ध्यान रखना है हम सिश्य है तो हमें यह ध्यान रखना है यह बात वो गुरु को नहीं बता रहे है वो किसे बता रहे है जो लोर है उसको बता रहे है कि वह तूझे यह ध्यान रखना है ठीक है husband wife के relationship में higher लोर नहीं रहता है equal होता है तो वहाँ उस equality में भी जूट नहीं बोलना है चुपाना नहीं पार्टनर बिजनेस पार्टनर होते है वहाँ भी equality के relationship होते है तो वहाँ भी जूट बोलना और चुपाना नहीं है आप boss के अंडर में काम करते हो तो आपको वहाँ भी यह करना नहीं है यह भगवान चेतावनी देते हैं जो ऐसा करता है उसका भविष्य असुरक्षित बन जाएगा उसका क्या हल होगा उसको भगवान भी नहीं बचा सकता ऐसी चेतावनी यह दी गई है लगाके नमजिना नंताना लगाके सब को प्रभू हम तब को प्रभू हम तब को